Hi everyone and welcome to educaptain. So यार आज वाली वीडियो में ना मैं आपको एक टारगेट दे दूंगा कि हाँ भाई आपके मॉक टेस्ट के अंदर अगर इस रेंज के अंदर नंबर आ रहे हैं ना, तो जो ड्रीम कॉलेज मैं आज वाली लिस्ट में आपको बताने वाला हूँ, आप वहाँ से थोड़ा सा अपने आप को जो है बिल्कुल सेफ समझ सकते हो कि हाँ चलो ठीक है, हम इस रेंज के अंदर अभी आ रहे हैं तो सी यू ई टी में भी अगर हमारा ये स्कोर आता है तो ईजिली हमें कॉलेज मिल जाएगा। बट आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ डिस्क्लेमर यहाँ पे ऐड ज़रूर करना चाहूँगा। देखो यार, लास्ट ईयर सी यू ई टी जो है वो पहली बार हुआ था। उससे पहले क्या होता था भाई, हमेशा से बहुत ओपनली जो है वो कट ऑफ निकल के आती थी। बट सी यू ई टी के टाइम पे हर एक कैंडिडेट के इंडिविजुअल पोर्टल पे जो है वो आता था कि भाई आप जो है अब वो सेलेक्ट हो गए हो, आपको ये कॉलेज जो है वो अलॉट हो गया है और आपके टाइम पे भी यही होगा। तो ये जो डेटा मैंने निकाला है ना भाई, ये डेटा मैंने बच्चों से बात करके निकाला है, ठीक है। तो आप इसके अंदर जो है सात से दस परसेंट का एरर समझ सकते हो कि हाँ ऊपर नीचे हो सकता है। इसको पत्थर की लकीर नहीं समझनी है कि मान लो अगर किसी कोर्स की मैंने रेंज आपको बता दी सेवन एटी थ्री मार्क्स और आपके सेवन एटी फोर बन रही है, एक्चुअल कट ऑफ जो है सेवन एटी सिक्स चली गई, तो आप कह रहे हो कि भूपेंद्र भैया आपने तो सेवन एटी थ्री बताया था। मैं पहले ही कह के चल रहा हूँ आप लोगों को कि ये जो कट ऑफ है इसके अंदर आप जो है सात से दस परसेंट का एरर प्लीज़ समझना भाई। और क्योंकि आप लोगों की ही डिमांड थी कि भैया हमें आइडिया ही नहीं है किस रेंज के अंदर हम कौन सा कॉलेज टारगेट करें, तो आपकी डिमांड पे ही जो है मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और बच्चों से बात करके ही डेटा जो है वो कलेक्ट किया गया है। ये ऑफिशियल डेटा अवेलेबल नहीं था, ठीक है। और इसके अंदर मैं आपको बता दूं, जो भी मैं आपको कट ऑफ बताऊंगा ये मैं आपको अभी जनरल कैटेगरी के हिसाब से ही बताऊंगा, तो आपकी जो भी कैटेगरी होगी आप उसके हिसाब से जो है प्लस माइनस अपने मार्क्स करके रखना, ठीक है भाई, सॉर्टेड है। चलिए तो भाई पहली लिस्ट में आज जो हमारे मतलब बच्चों के ड्रीम कॉलेज जो होता है भाई, shri ram college of commerce की बात करता हूँ। तो भाई SRCC से अगर आप बीकॉम ऑनर्स करने का प्लान कर रहे हो तो आप आठ सौ में से, अब देखो आठ सौ की अगर बात है तो मोटे मोटे जो हमारे कोर्सेज है उसके अंदर एक आपका लैंग्वेज और तीन डोमेन है और दो दो सौ नंबर के आपके पेपर होने वाले हैं, मतलब कि पूरा जो आपका स्कोर बनेगा वो आठ सौ में से बनेगा। तो बीकॉम ऑनर्स SRCC अगर आप टारगेट कर रहे हो भाई तो सात सौ अस्सी से सेवन एटी थ्री मार्क्स तक थोड़े से मान के चलना कि अगर आपके सारे मॉक टेस्ट मिला के जो है आप जब जब मॉक टेस्ट दे रहे हो और आपका जो मार्क्स बन रहा है वो इतना बन रहा है, तो खुद को आप सेफ समझ सकते हो कि हाँ चलो ठीक है, पहली कट ऑफ में अगर नहीं भी आया तो दूसरी कट ऑफ, तीसरी कट ऑफ में मिल जाएगा हमें, ठीक है। वहीं अगर आप इको ऑनर्स की बात करोगे तो इको ऑनर्स में आप सेवन एटी से सेवन एटी फाइव तक मान सकते हो, ठीक है। तो यस, ये हमारा SRCC का है। अगेन मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि भाई इसके अंदर जो है सात से दस परसेंट का एरर प्लीज़ मान के चलना। और बाकी जो S C S T candidates हैं, ओ बी सी कैंडिडेट्स हैं, अब वो अकॉर्डिंगली इसमें थोड़े थोड़े मार्क्स जो है कम ही जो है लेके चलना, ठीक है। चलिए अब उसके बाद अगर मैं lady Shri Ram college for women की बात करूं तो भाई ये ना हमारी विमेन कैंडिडेट जो हैं सिर्फ वही इसके अंदर एडमिशन ले सकती हैं। I hope आपको पता होगा, नहीं पता तो चलो अब पता चल गया। और ये कॉलेज ऐसा है delhi university का कि ये ड्रीम कॉलेज है, साउथ कैंपस का one of the best college है मेरे भाई, जो एल एस आर आता है, मतलब shri ram college of commerce कह लो या मतलब SRCC कह लो या एल एस आर कह लो, भाई बहन जैसे वाले कॉलेज है, ठीक है। तो यस, अगर आप बी कॉम ऑनर्स करने का प्लान करें तो 760 से 770 मार्क्स तक आप अगर आपके मॉक टेस्ट में आ रहे हैं इतने मार्क्स तो ठीक है, आप जो है सेफ अपने आप को मान सकते हो कि ठीक है चलो एल एस आर तो आ, आ जाएगा आपका, ठीक है। इको ऑनर्स की अगर आप बात करें तो 770 मार्क्स तक अगर आपके आ रहे हैं तो बात बन जाएगी अपनी। वहीं इंग्लिश ऑनर्स की अगर आप बात करें तो 750 से लेकर 760 मार्क्स तक जो है आपकी बात बन जाएगी इसके अंदर, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं भाई, नेक्स्ट है हमारा सेंट स्टीफेंस कॉलेज। तो सेंट स्टीफेंस भाई हमें बीकॉम ऑनर्स नहीं कराता है, पहले मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप सेंट स्टीफन से इको ऑनर्स करने का प्लान कर रहे हो तो 775 से लेके 783 मार्क्स तक अगर आप इसमें आ रहे हो तो आप जो है स्टीफन टारगेट कर सकते हो इको ऑनर्स के लिए। अगेन देखो ना, एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि लास्ट टाइम के मुकाबले, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, इस बार थोड़ा सा ना कंपटीशन टफ होगा क्योंकि लास्ट टाइम बच्चे अवेयर थे ही नहीं। लास्ट टाइम जितने कैंडिडेट्स ने जो है फॉर्म फिल किया था और जितने बच्चे पेपर देने गए थे, मतलब फॉर्म फिल करने के बाद भी बच्चे पेपर देने गए नहीं पिछले बार तो बहुत ज़्यादा, तो जो ड्रॉप वाला जो रेट है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा है इस बार। तो जो पिछले साल वाले बच्चे भी हैं वो भी इस बार कम्पीट करेंगे। तो मैं मतलब इसीलिए कह रहा हूँ कि थोड़ा सा कंपटीशन अपना और ज़्यादा जो है इस बार टफ हमें देखने को मिल सकता है भाई। तो अगर पढ़ाई नहीं कर रहे हो ना भाई तो कायदे से पढ़ाई कर लो, क्योंकि बारहवीं के जो मार्क्स है ना वो कॉलेज में जाने के लिए अब मैटर नहीं कर रहा है, तो आपको सी यू ई टी का स्कोर जो है वो अच्छा करना ही पड़ेगा। अब बारहवीं का पेपर आपका कैसा भी गया हो उसको बीती बातों को भूल जाओ और यहाँ पे जो है अपना सी यू ई टी पे प्रॉपर फोकस कर दो। सो इंग्लिश ऑनर्स अगर आप टारगेट कर रहे हो भाई स्टीफेंस कॉलेज से तो 750 से लेके 760 मार्क्स की रेंज के अंदर अगर आप हो तो सेफ हैंड के अंदर हो, कहीं कोई दिक्कत आपकी नहीं आने वाली है। Then next चलते हैं भाई, नेक्स्ट हमारा है श्री श्री 108 hansraj college. Hansraj college की अगर आप बात करें हो तो आपको अगर बी कॉम ऑनर्स करना है तो 750 से लेकर 775 मार्क्स मार्क्स तक अगर आपके मार्क्स में आ रहे हैं, सेफ हो भाई, हो जाएगा आराम से, ठीक है। इको ऑनर्स की बात करें तो सात सौ सात सौ से लेकर 710 मार्क्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और वहीं इंग्लिश ऑनर्स की अगर बात करें तो 730 से लेकर 750 मार्क्स तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। आज का हमारा जो लास्ट कॉलेज है that is हमारा hindu college, ठीक है। अगर आपको और भी कोई कॉलेज चाहिए, कॉलेज या फिर कोर्स का कोई कॉम्बिनेशन चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बता देना भाई, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि उसका डेटा भी निकाल के एक वीडियो उस पर भी कर दूंगा, ठीक है। बट अभी मैंने जो है, क्योंकि हमारे पास बी कॉम ऑनर्स करने वाले, इको ऑनर्स करने वाले बहुत बच्चे होते हैं, तो और ड्रीम कॉलेजेस मैक्सिमम बच्चों का यही होता है, तो मैंने यही कोर्सेज जो है और यही कॉलेजेस मैंने टारगेट कर दिए हैं, ठीक है। तो hindu college से अगर आप करना चाह रहे हो तो भाई आप 770 से लेकर 775 मार्क्स आप अपना मान सकते हो कि अगर इतने मार्क्स में बन रहे हैं तो ठीक है, सेफ है अपन।
वही इको ऑनर्स की अगर बात करते हो सेवन सिक्सटी फाइव से लेकर सेवन एट्टी मार्क्स तक अगर आपके आ रहे हैं तो सेफ हो भाई। इंग्लिश ऑनर्स आप देख सकते हो सात सौ साठ से लेकर सात सौ सत्तर मार्क्स तक अगर आप हो तो आप बिल्कुल सेफ हो। अब बात ये आती है मेरे भाई के ठीक है मार्क्स हमें पता चल गए, अब अगर आपको एक डायरेक्शन चाहिए ना कि भाई सी यू ई टी के अंदर एक प्रॉपर डायरेक्शन मिल जाए, step by step day one से लेकर डे एंड तक, प्रॉपर चालीस दिन के अंदर सिलेबस पूरा कैसे करना है, कैसे अपने जीटी को तैयार करना है, कैसे अपने डोमेन कॉमर्स के डोमेन तैयार करने हैं, कैसे आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं, कब कब मॉक टेस्ट लगाने हैं, वो सारी चीज़ अगर आप स्टेप बाय स्टेप चाहते हो तो इसका वन स्टॉप सोल्यूशन मैं आपको दे रहा हूँ भाई। Avengers Batch educaptain आपको जो है क्रैश कोर्सेज कराता है सी यू ई टी के लिए, आई पी मैट के लिए, एन पैट के लिए। और लास्ट ईयर अगर मैं बात करूँ मेरे भाई तो ऑल इंडिया रैंक वन भी जो रहा है वो educaptain का ही स्टूडेंट रहा है। तो येस, आप अगर क्वालिटी कंटेंट से पढ़ाई करना चाहते हो, इंडिया के best faculties, best mock set, best, best book set से आप पढ़ाई करना चाहते हो तो Avengers Batch के अंदर आप इनरोल कर सकते हो। और इसके अंदर मैं बस एक बात आपको बहुत हाईलाइट करके बताना चाहूँगा, हमारे बुक सेट बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड बचे हैं। एक बार बुक सेट ख़त्म हो जाएंगे तो हम इनरोलमेंट्स नहीं ले पाएंगे। और आपको बुक सेट की अगर मैं बात करूँ, कुछ इस तरीके से आपको बुक सेट मिलते हैं भाई, आप देख सकते हो। ये भाई ऐसे बुक सेट है कि अगर आप अपने जनरल टेस्ट के लिए प्रिपेयर करो ना तो आपके क्वांट और आपके लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस तो ईजी, मीडियम, डिफिकल्ट लेवल तक बाइफर्केट कर रखे हैं। और इसके अंदर थ्योरी जो है फैकल्टीज ने अपने हैंड से लिख के आपको दी हुई है। तो बहुत प्यारी बुक सेट है, बच्चे पढ़ रहे हैं और ड्रीम कॉलेजेस तक पहुंच रहे हैं। साथ ही साथ हम आपको ना डाउट सॉल्विंग सपोर्ट दे देते हैं भाई यहाँ पे, मतलब कि कोई आपका डाउट है, आप कोई पूछना चाहते हो तो आपका जो भी क्वेश्चन है आप उसकी फ़ोटो क्लिक करते हो और पोर्टल पे हमारे जो है एप्लीकेशन से आप सीधा, अ, फैकल्टी को भेज देते हो और फैकल्टी आपको जो है उसका वीडियो सोल्यूशन तक करके दे देते हैं। देन उसके बाद ह-, हम आपको देते हैं proper A I enabled mock test. आपको प्रॉपर डोमेन के मॉक टेस्ट मिलते हैं। डोमेन के अंदर हम जो है दस ग्यारह डोमेन आपको देते हैं, जिसके अंदर आपके कॉमर्स के डोमेन प्रॉपर कवर होते हैं मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद आपका polity, history, geography, then entrepreneurship, accountancy, eco, business studies, higher maths, core maths और फिजिकल एजुकेशन, ये जो, अ, मैंने आपको नाम लिए ये हम डोमेन आपको देते हैं। जनरल टेस्ट आपको प्रॉपर हम कवर कराते हैं। साथ ही साथ अगर आप आई पी मैट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो I P MAT Indore, JIPMAT, Saint Xavier's Mumbai, I P MAT Rohtak, Christ University, सबके मॉक टेस्ट आपको प्रॉपर कायदे से अरेंज मिलते हैं। सो आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। ऐसी ही वीडियोस हम आपके लिए बनाते रहते हैं, टू द पॉइंट बहुत स्ट्रेट बात करते हैं। आपको कंटेंट पसंद आता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर प्यार बरसा दीजिएगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care.